कश्मीर में अतिरिक्त सुरक्षा बल जाने के बाद से ही सियासी सरगर्मी बढ़ने लगी है, लेकिन रविवार रात को हलचल काफी तेज हो गई। पहले श्रीनगर में धारा एक सौ चौवालीस लागू की गई, उसके बाद मोबाइल सेवा, इंटरनेट सेवा, लैंडलाइन सर्विस भी बंद कर दी गई। दूसरी ओर जम्मू में भी सुरक्षा बढ़ा दी गई है। जम्मू रीजन में सी आर पी एफ की चालीस कंपनियों को तैनात किया गया है। जम्मू और कश्मीर के सभी स्कूल कॉलेजों को बंद कर दिया गया है और यूनिवर्सिटी में होने वाली परीक्षा भी रद्द कर दी गई है। कई राजनेताओं को नजरबंद किया गया है। इस बीच आज सुबह केंद्रीय कैबिनेट की बैठक जारी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में जारी बैठक में सरकार कोई बड़ा फैसला ले सकती है। जम्मू कश्मीर पर मची हलचल के बीच केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को अलर्ट जारी किया है। इस बीच उत्तर प्रदेश और अन्य कुछ राज्यों में एंटी राइट ड्रिल को भी लेकर अलर्ट जारी किया गया है। गृह मंत्रालय में रविवार को उच्च स्तरीय बैठक हुई। गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में हुई इस बैठक में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, गृह सचिव राजीव गाबा और सुरक्षा से जुड़े वरिष्ठ अधिकारियों सहित खुफिया एजेंसियों के वरिष्ठ अधिकारियों ने भाग लिया। भारतीय सेना ने जम्मू कश्मीर के केरन सेक्टर में पाकिस्तान की बॉर्डर एक्शन टीम के द्वारा की गई घुसपैठ की कोशिश को नाकाम कर दिया है। सेना ने पांच से सात पाकिस्तानी सैनिकों और आतंकवादियों को मार गिराया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में कल भाजपा सांसदों के अभ्यास वर्ग के समापन सत्र को संबोधित किया। पीएम मोदी ने बीजेपी सांसदों से कहा कि सकारात्मकता के साथ काम करें। उन्होंने कहा कि जिन्होंने पहले साथ नहीं दिया, भविष्य में अपने काम के साथ उन्हें भी साथ लेकर आएं। सोनभद्र मामले में बड़ी कार्रवाई करते हुए वहां के जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक को तत्काल प्रभाव से हटा दिया गया है। साथ ही उनके खिलाफ विभागीय कार्रवाई के निर्देश भी दिए गए हैं। उनके स्थान पर नए जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक की तैनाती कर दी गई है। सीतापुर उन्नाव रेपकांड में आरोपित विधायक कुलदीप सेंगर और इसी मामले में सह आरोपित शशि सिंह को कल देर शाम सीतापुर जिला जेल से दिल्ली के लिए रवाना किया गया। आज कुलदीप सेंगर की दिल्ली की एक अदालत में पेशी है। उधर सुप्रीम कोर्ट में भी इस मामले पर सुनवाई होगी। अमरोहा में मुस्लिम युवकों द्वारा शिवभक्तों का स्वागत कर सांप्रदायिक सौहार्द की अनूठी मिसाल पेश की जा रही है। ये युवक सड़क पर गुजरने वाले सभी कांवड़ियों को पेय पदार्थ भी वितरित कर रहे हैं। इस पुण्य काम में लगे मुस्लिम युवक इस काम से बेहद खुश नजर आ रहे हैं। तीन तलाक बिल पास होने पर महिलाओं को खुशी जाहिर करना महंगा पड़ गया। फतेहपुर जिले के बिंदकी क्षेत्र में तीन तलाक विधेयक के संसद में पारित होने पर एक मुस्लिम महिला ने खुशी जाहिर की तो उसके शौहर ने नाराज होकर कथित रूप से तीन तलाक कहकर उसे घर से बाहर निकाल दिया।
आगरा में कूड़ा जलाने और खुले में फेंके जाने को लेकर नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने आगरा नगर निगम, एस एन मेडिकल कॉलेज, राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण सहित कई विभागों पर पच्चीस करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। छह माह के भीतर सुझावों पर अमल न होने पर फिर जुर्माना लगाया जाएगा। बुलंदशहर में टिहरी हाइड्रो डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के द्वारा थर्मल और गैस पर आधारित विद्युत परियोजना के काम को चालू करने के लिए प्रशासन और किसानों के बीच हुई वार्ता सफल हो गई। किसान धरना खत्म करने पर राजी हो गए हैं और साथ ही प्रशासन ने भी किसानों की अधिकांश मांगे मान ली हैं। बरेली में यूनाइटेड शिया मूवमेंट ने शिया और सुन्नी समुदाय के लोगों से अपील की है कि ईद उल अजहा के पहले दिन कुर्बानी न करके अगले दिन कुर्बानी करें। ऐसी अपील इसलिए की गई क्योंकि बारह अगस्त को ईद होने के साथ ही सावन का चौथा सोमवार है। उनकी इस अपील को जन समर्थन भी मिल रहा है। चित्रकूट जिले में जिलाधिकारी ने भारत सरकार के जल शक्ति अभियान के तहत जिले में मेरी छत मेरा पानी का एक अनोखा अभियान चलाया है, जिसके अंतर्गत बारिश के शुद्ध जल को संरक्षित करने के लिए सभी सरकारी भवनों में roof top water harvesting system बनाए जा रहे हैं। भारत ने वेस्टइंडीज के खिलाफ तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज में दो शून्य की अजेय बढ़त हासिल कर ली है। भारत ने कल फ्लोरिडा में खेले गए दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में वेस्टइंडीज को डकवर्थ लुईस नियम के मुताबिक बाईस रन से हराया। सीरीज का तीसरा मुकाबला मंगलवार को खेला जाएगा।